Hello everyone this is Shivangi welcome to SHIV classes इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन्थ के चैप्टर टू के कुछ एमसीक्यूज लास्ट वीडियो में भी हमने चैप्टर टू के ही एमसीक्यूज जो थे डिस्कस करे थे। आज हम और uh, जो है एमसीक्यूज डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर टू के। तो ये आपकी सेकंड वीडियो है चैप्टर टू को लेकर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फ़र्स्ट क्वेश्चन है if eighty one y square minus k equal to nine y plus two nine y minus one by two तो वैल्यू ऑफ़ के क्या होगी? ठीक है तो मैं आपको सॉल्व करके समझाती हूँ इसे। Eighty one y square minus k दे रखा है, ठीक है, और ये किसके बराबर है? नाइन वाई, ये नाइन है, ठीक है, नाइन वाई प्लस हाफ़ और नाइन वाई माइनस हाफ़। तो इसका मतलब हमारी आइडेंटिटी लग रही है a plus b a minus b. तो एटी वन किसका स्क्वायर होता है? नाइन का। तो हम इसको नाइन वाई होल स्क्वायर लिख सकते हैं। के की जगह यहाँ पे हमें बताना है कि one by two, one by two हमने लिखा है, तो वन बाय टू कैसे अगर हमने करा होगा, जब यहाँ क्या रहा होगा वन बाय के की जगह क्या रहा होगा one by four, one by four को हम क्या लिख सकते हैं, हाफ का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, one by four. Next question है हमारा, if x plus two is factor of this then the value of a. X plus two जो है वो फैक्टर है इस इक्वेशन का, तो x प्लस टू फैक्टर है, इसका मतलब x की वैल्यू क्या हो गई, माइनस टू हो गई। तो हमें जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ हम क्या लिख देंगे, माइनस टू लिख देंगे, ठीक है। और इक्वेशन के इक्वल में हम क्या लगा देंगे, ज़ीरो लगा देंगे। टू की क्यूब है माइनस टू है तो माइनस एट आ जाएगा। तो यहाँ माइनस टू ए और टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर। पॉजिटिव भाई जो डिजिट है, जो हमारी पावर है वो इवन है, तो माइनस का साइन हट जाएगा, ठीक है। पॉजिटिव का फोर आ गया, सिक्सटीन इक्वल टू ज़ीरो। अब माइनस एट और यहाँ माइनस, यहाँ माइनस एट और यहाँ माइनस सिक्सटीन है, तो सिक्सटीन माइनस एट कितना हो गया हमारा, एट हो गया प्लस का, क्योंकि प्लस की डिजिट बड़ी है, माइनस टू फोर जा eight a equal to zero. अब ये एट ए माइनस का उधर जाके किसका हो जाएगा, प्लस का, इस तरफ मैं सॉल्व कर रही हूँ, तो एट से एट कैंसिल हो गया, ए की वैल्यू हमारी क्या आ गई, वन आ गई, तो बी ऑप्शन इज करेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, if x plus y equal to three, x square plus y square equal to five, then x y is, तो एक्स वाई की वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ पे हमें आइडेंटिटी का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तो उसी को लेकर हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं पहले इसे। तो यहाँ पे हमारी कौन सी आइडेंटिटी लगेगी, एक्स प्लस वाई की वैल्यू थ्री है, x square plus y square five है, then x y is one है। तो यहाँ हमारी लगेगी आइडेंटिटी ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो हम यहाँ एक्स वाई ले लेते हैं, एक्स वाई दे रखा है, क्या होता है फॉर्मूला, ए का स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर वाई का square plus two a b, ठीक है, two x y. X plus y की वैल्यू क्या दे रखी है, थ्री, तो इसकी जगह हमने क्या लिख दिया, थ्री लिख दिया। X square plus y square, इसका इनकी वैल्यू क्या दे रखी है, फाइव, टू एक्स वाई को ऐसे ही रहने देंगे हम, थ्री थ्री जा नाइन, फाइव यहाँ प्लस में इधर आके माइनस में हो गया, two x y as it is लिख देंगे। नाइन माइनस फोर कितना हो गया, फाइव माइनस कितना हो गया, two, two x y, two यहाँ मल्टीप्लाई में कट के यहाँ पे भाई डिवाइड में आ जाएगा, यहाँ पे टू फोर की टेबल में कितने पे आता है, टू पे, तो एक्स वाई की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, टू। तो correct option is option number C.
Our next question is the value of this is तो हमें जो एक ये दे रखा है यहाँ पे जो क्वेश्चन हमें इसकी वैल्यू निकालनी है तो हमें आइडेंटिटी याद होगी तो हम जल्दी जल्दी जो है क्वेश्चन सॉल्व कर पाएँगे। अब आपको ऊपर दिख रहा है दोनों में क्यूब है, इसका मतलब यहाँ क्यूब वाली आइडेंटिटी लगेगी। ठीक है, एक एक्स की क्यूब प्लस वाई की क्यूब क्या होता है? एक्स की क्यूब प्लस वाई की क्यूब, भाई एक्स प्लस वाई, ठीक है, एक ब्रैकेट में, नेक्स्ट ब्रैकेट में 361 की स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, minus three sixty one into one thirty nine होता है, ए बी होता है भाई, एक्स वाई या जो भी ए बी से आपने जिस तरीके से भी फॉर्मूले याद करे हैं, प्लस फिर हमारी बी वाली वैल्यू आती है 139 का होल स्क्वायर, ठीक है, जो हमारा डिनोमिनेटर है उसको एज it is रहने देंगे, 361 का square minus three sixty one into one thirty nine plus one thirty nine का होल स्क्वायर, ठीक है, 139 का होल स्क्वायर। तो क्या होगा भाई, अब हमारा जो ये वाला पोर्शन है, एक मिनट में कलर चेंज कर दूं, तो ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, पूरा, और ये वाला जो डिनोमिनेटर है हमारा ये सेम है, तो ये पूरा क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या बच जाएगा, 361 प्लस 139, इनको हम ऐड करेंगे तो कितना आएगा भाई, हम 361 और 139 को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 9 और 1 10, 6 3 9 और 10 3 और 1 4 और 1 5। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हो रहा है ना? कमेंट करके बताना आप लोग को सीरीज कैसी लग रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मतलब coefficient of x square. X square का कोफिशिएंट बताना है, तीन एक्स एक क्यूब है, एक में एक स्क्वायर है और एक लीनियर वाला है, एक्स की पावर वन है। तो हमसे एक्स स्क्वायर का पूछा है तो हम एक्स स्क्वायर को ही देखेंगे। एक्स स्क्वायर से पहले क्या लिखा हुआ है आप क्वेश्चन में देख सकते हैं, टू। तो जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी। अब binomial of degree twenty if the following is, binomial of degree twenty कौन सा है? डिग्री ट्वेंटी है, इसका मतलब पावर ट्वेंटी है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन नहीं है, ये ऑप्शन नहीं है, ठीक है। डिग्री ट्वेंटी है, पावर ट्वेंटी है, तो पावर ट्वेंटी सिर्फ किस में है, सी में, और बाइनोमियल भी है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन है the degree of four x cube. अब इसमें हमें डिग्री बतानी है कौन सी है। मैंने आपको क्वेश्चन कराया है लास्ट वीडियो में, हमने एक ऐसा क्वेश्चन करा था कि जो हाईएस्ट डिग्री होगी वो आंसर होगा, ठीक है। आपको पावर थ्री भी दिख रही है, टू भी दिख रही है, वन भी दिख रही है, लेकिन जो हाईएस्ट पावर होती है वो हमारी डिग्री कहलाती है थ्री, ठीक है। X square minus x is a polynomial. अब एक्स स्क्वायर माइनस एक्स कौन सा पॉलिनोमियल, लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक। तो क्लियर होना चाहिए, लीनियर वो होता है जिसकी हाईएस्ट पावर वन होती है, क्वाड्रेटिक में हाईएस्ट पावर टू, क्यूबिक में हाईएस्ट पावर थ्री। तो इसमें एक्स स्क्वायर हाईएस्ट पावर क्या है, टू, तो ये हमारा कौन सा है, क्वाड्रेटिक है। B option is correct. Next है वन प्लस थ्री एक्स किस टाइप का पॉलिनोमियल है। अब मैंने बोला था हाईएस्ट पावर वन वाला कौन सा है, लीनियर, तो यहाँ हाईएस्ट पावर क्या है, वन है, ठीक है। तो कौन सा होगा ये, लीनियर होगा हमारा। नेक्स्ट है यहाँ पे हाईएस्ट पावर आपको कौन सी दिख रही है, थ्री दिख रही है, तो कौन सा होगा, क्यूबिक, ठीक है।
What is the degree of polynomial root three तो रूट थ्री का डिग्री कौन सा होगा? भाई रूट थ्री के साथ कोई वेरिएबल है? वेरिएबल है ही नहीं। भाई रूट थ्री के साथ एक्स या वाई लिखा होता है एक्स स्क्वायर या वाई स्क्वायर लिखा होता, कुछ भी नहीं है तो इसकी डिग्री क्या है? ज़ीरो तो ये कांस्टेंट है। और देखो इसी तरीके से क्वेश्चन यहाँ घुमा दिया, यहाँ लिख दिया the degree of a constant polynomial ये कांस्टेंट होते हैं वेरिएबल अगर इनके साथ एक्स वाई जुड़ा है तो इनकी वैल्यू चेंज हो सकती है। ठीक है भाई एक्स की वैल्यू हम वन पुट करेंगे टू पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? टू रूट थ्री हो जाएगी। ठीक है तो ये कांस्टेंट है रूट थ्री तो इसी तरीके से क्वेश्चन घुमा दिया है the constant polynomial degree of constant polynomial तो क्या होगी? ज़ीरो होगी। क्लियर हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन है find the value of seven square minus five square बहुत ईजी क्वेश्चन है ये हमारा। भाई seven square minus five square दे रखा है तो हम आइडेंटिटी ले आएँगे A plus B A minus B ठीक है, सात और पाँच कितने हो गए हमारे बारह, सात सेवन माइनस फाइव कितना हो गया हमारा? टू, ट्वेल्व टू जा कितना होता है? ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर हमारा आंसर आ गया। What is the zero of polynomial six x plus d तो सिक्स एक्स प्लस डी का ज़ीरो तो इक्वल टू ज़ीरो रख देंगे, ठीक है? एक्स सी एक्स यहीं रहेगा डी यहाँ माइनस में आ गया एक्स की वैल्यू निकालनी है माइनस डी सी मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में तो option number C is correct clear हुआ? तो ये थे हमारे कुछ एमसीक्यूज I hope आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it share and subscribe my channel thank you.